तीवी अभिनेत्री देवोलिना भट्टाचार जी अपने बोल अंदास के हमेश सोशल मीडिया के हिस्सा बनी रहती है। वहाँ गलत के खिलाफ बोलने पर कभी भी पीछे नहीं हटती है। अब गणेश चतुर्थी के मौके पर जब सभी मुंबई में ललबाग्चा राजा के दर्शन करने जा रहे हैं। उस बीच अभिनेत्री ने आम श्रद्धालों के साथ पंडाल में हो रहे दुर्व्यवहार पर सभी का ध्यान केंद्रित करना चाहा है। अभिनेत्री ने एक्स पर एक लंबा पोस्ट साजा कर लालबाग्चा राजा के मेनेजमेंट को भी फटकार लगाई है। अभिनेत्री ने लिखा, मैं लगभग 11 सालों से लालबाग राजा जा रही हूँ। पिछले साल मेरे अंदर कुछ बदलाव आया और मुझे जाने का मन नहीं हुआ। मुझे पता है कि मुझे लालबाग के राजा के दर्शन करने और उनका आशीरवाद लेने का सौभाग्य मिला है और मैं इसके लिए खुद को धन्य मानता हूँ। लेकिन फिर दूसरे भक्तों के साथ किये जाने वाले व्यवहार के द्रिशे देख यह मुझे अंदर तक परेशान कर देते हैं। इमानदारी से कहूं तो जिस तरह से वे बुड़े पुरुशों महिलाओं, गर्भवती महिलाओं और बच्चों के साथ व्यवहार करते हैं। उससे मुझे घ्रिणा होती है। बप्पा सबके हैं और सबको उतनी ही इजज़त, सम्मान मिलना चाहिए। बप्पा सेलिब्रिटी बप्पा बनके रह गए हैं, वहां इन लोगों की वज़ा से। साथ ही लाल बाग के राजा के साथ मेरा जो जुडाव है, वह वहां है और रहेगा। लेकिन यह सही नहीं है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करे शेर करें। और ऐसी ही दिलचस्ट जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।